तो प्रोटेक्शन जो है हमारा आज का टोपिक है और प्रोटेक्शन में हम आपके साथ बात करेंगे कि excel के sheet, shell, file को कैसे हम protect करें तो protect करना क्यों चाहते हैं जिसे हमाद लेज़े आपके सामने में डेटा है मैं चाहता हूं कि मिरे इस डेटा कोई भी edit ना कर पाए ऊसको देख पार पर नोबोडी एडित प्रॉटी एडिटा तो सीट के ऊपर राइट कलिक करका अद प्रोटेक् शीट में जा सकते हैं या फिर होम में अबोबार में फॉरमट के अंदर प्रोटेक्शित होता है या आपके रिव्यू टैप के अंदर प्रोटेक्स शीट होता है कही से भी जाज़ते हैं ठीक है प्रोटेक्स शीट में आईए और यहां पासवर्ड डालेए लेकिन मैंने आपको क्यों बोला था कि प्रोटेक्शन जो है जिटाबस की तरह अच्छा नहीं है क्योंकि यहां पे मांको सब्सक्राइब कर रहा है कि इ ने पाईल को बुल जाइए है क्यों increased कि आपके पास्वर्ड को रिकवर्ड कर देंगी लेकिन अगर पास्वर्ड काफिज्यधा श्ट्राउंग या comparison यह और तो वी ठीक है सर तो पास्वर्ड की उपटड करता है कि आपका पास्वर्ड हूब लेकिन Microsoft प्रिक्रमेंट नहीं करता है Microsoft साथ मना करता है कि मैं recover नहीं करूँगा ठीक है पीस भी आपका बात वर करों करते है अब मैं अपने seat के उपर किसी भी तरह का कोई चैंजिंग नहीं करता है ठीक है जी लेकिन इसको select करके copy कर सकता हो इसको select करके copy असानी से कर सकता इस तरह से मैं चाहता हूँ कि मैं अपने data को copy भी ना कर सकता हूँ कोई भी मेरा data copy भी ना कर सके तो क्या करेंगे इसके लिए तो इसके लिए को डिसेबल करना एक्सल के अंदर पॉस्बल नहीं है यहां पी की को डिसेबल करना कोई कॉपी इस नॉट पार्ट अपट अप्ट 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 विंडू है कि ठीक है कि यह पार्ट अप्ट अप्ट विंडू होता है तो हम एक पर इसको अन्प्रोटेक्ट करते हैं कि अब एक ही ध्यान रखिए आपको कॉपी करने के लिए सबसेता जरूब किसकी पड़ती है स्लेक्शन की अब स्लेक्शन ना कर सके तो कॉपी पॉस्बल ही नहीं इस तो यहां हम पास्वर्ट डालने से समय आप यहां बहुत सारे चेक बॉक्स देंगे उपर हेडिंग होता है अलाओ और इस वरक्शीट टू जिसमें स्लेक्ट लॉक सेल और अन्लॉक सेल यहां पर वाइड पॉल क्लिक निगता है तो लॉक और अन्लॉक क्या है इसके बा हम इसको अन्चेक कर देते हैं इसको हमने अन्चेक किया अब मैं कहीं भी क्लिक नहीं कर सकता और जाइब सी वात है कहीं क्लिक नहीं कर सकता तो कॉपी भी नहीं कर सकता ठीक है अब दूसरी सीप आते हैं मुझे एक particular area को protection से बाहर रखना मैं चाहता हूँ कि ए particular area protection से बाहर रखना ठीक है तो क्या करें जब भी हम password डालते हैं तो यहां उपर लिखा होता है protect worksheet and content of locked cell पता जो protections होता है content की वो locked cell पे apply होता है unlocked cell पे apply नहीं होता है अब बारी आती है कि locked or unlocked cell होता क्या है इसी को जानने के लिए तो आप किसी भी cell tube पर right click करें format cell पे जाए format cell पे उंदर और यहां जो है सबसे last में दिखेगा protection और इस protection में locked पे click होगा तो हर एक cell एक locked पे click होता है मतलब कि locked होता है जिस्की cell पे lock पे click है it means locked cell है हम ने uncheck कर दिया तो unlock होजाएगा lock lock मतलब यह हुआ है ऐसा नहीं कि एंड ओके कर दिया दैन हम इसको प्रोटेक्ट सीट और यहां पे पासवर्ड डाल दिये पासवर्ड को कन्फर्म कर दिये दैन और सबस्क्राइब करना चाहता हूं मतलब कि मैं चाहता हूं कि ए जो एरिया है प्रोटेक्ट के अंदर है बाकी एरिया प्रोटेक्ट से बाहर है हम ने होता है कि राइट क्लिक करके जो को 40 हुता है उसके उंदर जो डूंक की पोपर्टी है ओनेवल होती है मतल कि ऊच्छ लॉक तो हमें पहले सी्प को स्लेक्ट ना होगा है जो मरो और इसी Coral1 Cubdu करके नियुक करें इस पे हम अब पूरा सीट हमारा अलोग है एक एरेड एरिया हमारा लॉग है ठीक है अब हम क्या करेंगे राइट क्लिक प्रटैक शीट और पास्पर डाल के ओके करेंगे अब मैं यहां टाइप कर सकता हूँ यहां टाइप मिली कर सकता हूँ तो समझना है आप लोग होई गुर्दीप जी अब इसका बेसिकली बेनिफिट क्या है हम ऑफिस में किस तरह के यूज करेंगे देखिए जैसे कि मेरा कुछाना की समझते हैं कि पहले आपको टॉपिक को स समझ गया है तो बात करते हैं कि इसका बेनिफिट्स क्या है तो मालीजी कि मैं डेटा करता हूँ यसे मैं यहां लिगता हूँ नेम के वांटिटी अ माइप एमाउन इस थी करमीशन टोल्टल डेट अंध सब्सक्राइब का फिन अब इसमें क्या है कि ज Columbus क्वांटिटी अने मार्पी और छGO आष्डी जो है तो है इसका यहां यह कंग टीर पर्सेंट ऑफसर अब कि तो detector अब अगे जु आप करने के स्वक्रेद्स क्या नाम डालता हूं कि पूजा आपिशन क्या अबने & जाला और टाइप प्रेस करके हमने आपको 63 यहां जाएगा जैसे इनको टाइप प्रेस करेंगे तो यह बाकी अटोमेटिक हो जाएगा और मुझे एके करके फिर यहां डेट और टाइम डालना हो इस तरह से तो आप देख रहे हैं कि हर इंट्री में मेरा चार सकेंड बेस्ट तो यहां जाना पड़ता है तो दोनों में टाइम एच फोड़ा है मैं चाहता हूं कि जैसे में यहां से एरो की टैप को प्रेस करो मेरा करसर जाने जम्प हो के आप ताकि मैं इस कॉलम को इग्लोर कर दो क्योंकि मुझे इसको टाइप करने के जरुवत भी है और आगे की ब है तो इसके लिए इसी मेथ़ड को प्रेंगे हम क्या करेंगे पूरी सीथ को सेलेक्ट करेंगे और हम फॉर्मेट सेल में जाएगे और लॉक पार्मूला लगा हुआ है इसमें वापस locked लगा देगी. अब इसमें हम password डालेंगे, protect kit, लेकि password डालते हैं, हमें, select locked data ने हैं, select locked cell, इसको unchecked करने हैं, locked cell कौन सा है, DEFG, जिसने formula है, तो हम उसमें selection की authority हटा देगी, हम select नहीं नहीं करना चाहते हैं, then, अब देखिए क्या होगा यहां नी तू है मारी है और जैसे टैब प्रेस करेंगे वह आपस है ठीक है तो कोई भी इसमें कोई स्लैक्ट नहीं कर पाएगा ठीक है अब यहां पर टीटें टाइम डाली है तो गुर्दीब जी याले स्याम जी और अजेश जी समझ माया आपको यह अलो है अजी सर अब आगे बढ़ते इसमें सर एक चीज था यह सर यह हमारा हो गया सब्सक्राइश के रिए सा हमें ऐसे यूज करना था लाइक बीच में कोई सवाल निए बनता इस चीज के लिए यह कि जैसे आप किसी के पास निए पोड़ जाया गाजे कॉपी नहीं करेगा तो इस पर इस अपर यह वह वीव कर सकता इस रिपोर्ट को अब आपको किसी को भीजना आए तो उस वान पोड़ेक करके बहें दीज निए कि कि किया है हमने एग्जांपल क्यों बनाया ताकि आपको युदिलाजिशन समझ आजा जाए जाए उस दे दा इंती करते समें प्रोलम नहों इसलिए क्या होता है कि एक एक फॉर्म है का इसा एका अर्थट यहां पर नेम है और यहां आपका रॉल नंबर है यहां आपका मारस है अगर आप बलम के अगर यहां पर político यहां आ कह तो क्या कर दीघे की इस तरह से कर देंगे की मेरा करसर इन की दीमों पर ही जाएगा पाक की जगों भी नहीं जाए रहे हैं और हमने इसको प्रोटेक्ट शीट में गए और इसकी लॉक्त को हटा दिया अब क्या है कि मेरा कर्सर जो है जिसे मैंने हाँ पुजा टाइप करके एंजर प्रेस करूंगा डारेक मेरा रॉल नंबर पी जाए तो उस तरह के चीज़े यहां आप कर सकते हैं अब एक चीज और है कि आप चाहते हैं कि डेटा मेरा कर सके सब कुछ कर सकते बट मेरा फॉर्मूला जो है वो न देख सके बिल्कुल सर यह चीज़ चाहिए सब फॉर्मूला न देख सके तो आपने क्या किया इसको सेलेक्ट कर तो वो data इंटी विंटी सब कर सकी तो हमने क्या किया कि इस पहले दा पूरे शेल को सेलेक्ट किया और मैंने इसको unlock कर दिया ताकि इंट्री कर सकी फिर इसको वापस हमने select करके format चल में जाकर हमने इसको lock कर दिया आप तिक है लोग के सांस नहीं लोग इसमें अहां लॉक कर दिए फॉर्मूला है तो लॉक करना ही पड़ेगा तो अब क्या है कि मैं यहां इसली टाइब कर सकता हूं डेटा इंटी कर सकता हूं आप श्लैक करकी कॉपी भी कर सकता है तिक है गट जैसी में कर्शा दखूंगा ऊपर देंके कुछ दिख रहा है नहीं दिख रहा है तो और इसको कई कोई पेस्ट करेगा तो मेरा फोर्मूला नहीं यह आइगा इस नॉमल डेटा है पेस्ट रिच रिच्छ जिए वैल्या इस किसका इस्तमाल भी आप कर सकते हैं अब हम बात करते हैं कि हम एक सीज पे एक से ज़्यादा पास्पर कैसे लगा है जी है एक से ज़्यादा पास्पर तो मैं पास मा लेचे दो लोकेशन है एक एक है और दूसरा टीम भी है हुआ है हम यहां पर यहां पर हमारा इस ज़्याद करूं कि टीम बी में जर्कार पर चलता हो अलग पर चल्ट ऐनग तीम एक नहीं पर टालेगा ओ टीम बी को चैंज नहीं करता हैं कि तो तुद्लीट अश्थ यह था इसके लिए हमें जाना पड़ा है with you वे जाने के बाद यहां अलाउट ऐड़ी रेंज करना हो आज ड्ली पर किए यहांपर नाम डिशु मीच्र ए और इसका मिस्टट इक अका लोस्म्स्ट अख छया想श अगुं नाम यहां्ट करते शुदंग है सब्सक्राइब करने जाओंगा तो मुझसे पुछेगा पास्वर्ड डाले जाओंगा तो मैं यहाँ पर पास्वर्ड दे दिया तो मैं मिस्टर टीम एक डेटा पर चरंज कर सकता हो इसे आप कई सारे आलग अलग पास्वर्ड डेसाइट कर सकते हो अपने यूजर्स के हिए अफला तौपिक आती है कि मिर्स हमने सेलतों प्रटेक्ट कर दिया तो सीट कोई भी राइट क्लिक करके इसको ईजली डिलीट कर सकता है तो उसके लिए होता है यहां रिव्यू के अंदर ही प्रोटेक्ट वर्क वोग और पास्वर डाल को के कर दीजिए से कि आप Аब सीट को कुछ भी दे कर सकता आपगा स्टुक्टर जो है वो पिर्टेक्ट हो गया ने, सीट इनसाओट कर सकते हैं रिलीट डिलीट रिने मुख घाले, कुछ बहुं अब्सक्का कना-णीब स्टायो क्रिएट किया आपने तो आप यहां मोर ऑप्शन पर जाके ब्राउज में जाते जाते हैं जब फाइल का नाम बगड़ा देते हैं तो यहीं पर टूल्स होता है टूल्स में जर्नल ऑप्शन और यहां पर आप अपने पास्पोर्ट डाल देजिए तो यह आपका फास्पोर तू ऊपने पास्पोर्ट टू मोडिफाई डाल सकते हैं दो अलगा पास्पोर्ट एक पास्पोर ओपन करने के लिए उसरा उसके अंदर चेंशिंग लेकिए कि मैं पराना पाइल कि यह मैं इसको सेवेज नहीं करना चाहता हूँ करने से बहुत सारे लिंक मगरा जो है और तूट जाएंगे उस केस में हम क्या करेंगे फाइल के अंदर इन्फो के अंदर यहां प्रोटेक्ट वार्क बूक पे क्लिक केजिए एंक्रिस बिद पास्वर्ट यह आपका ओपनिंग पास्वर्ट रहेगा ठीक है सर्थ अब करेंगे लिए यह वह लगा तो फिर से बताईएगा फाइल के अंदर इंफो के अंदर इंक्रिट इस पास्वर्ट यह आपको फाइल को बिना सेव किये हुए ओपनिंग पास्वर्ट राज़िए तो यह थी हमारी प्रोटेक्शन में थर्ड की क्लास आप इसको अफर एंगल से प्रैक्टिस कर लीजेगा क्योंकि आगे चल कि इसका बहुत जहां यूज होने वाला है झाल